हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे class 12th accounts chapter है हमारा change in profit sharing ratio. आज का हमारा टॉपिक है methods of valuation of goodwill. तो goodwill फाइंड करने के लिए हमारे पास ये तीन मेथड होते हैं। आज की वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे Average Profit Method को। पहले ये मेथड सीखेंगे, goodwill कैसे फाइंड करते हैं, फिर इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे। देखिए Average Profit Method भी दो तरह का होता है, first simple Average Profit Method और second weighted Average Profit Method. तो सबसे पहले हमारे पास है सिंपल Average Profit Method. तो इसमें आपको सबसे पहले फाइंड करना है एवरेज प्रॉफिट्स। अब देखिए एवरेज प्रॉफिट्स का मतलब क्या है, जितने भी ईयर्स के प्रॉफिट आपको दिए होंगे आप उनको ऐड कर लेंगे तो वो आपके पास आएगा टोटल प्रॉफिट। उसे आपको डिवाइड करना है नंबर ऑफ ईयर से, यानी कि जितने ईयर्स के वो प्रॉफिट थे। तो यहाँ पर आप लिख लेंगे डिवाइड में नंबर ऑफ ईयर्स। जैसे मान लीजिए आपको थ्री ईयर्स के प्रॉफिट गिवन है, तो फर्स्ट ईयर का प्रॉफिट प्लस सेकंड ईयर का प्रॉफिट प्लस थ्री यानी थर्ड ईयर का प्रॉफिट, और इसे अब आपको डिवाइड करना है। यहाँ पर नंबर ऑफ ईयर्स कितने हैं, वन टू थ्री, तो थ्री से कर देंगे डिवाइड। तो जितने भी ईयर्स के प्रॉफिट हैं उन्हें ऐड कर लीजिए और नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड, तो वो हमारे पास आएगा एवरेज प्रॉफिट। अब देखिए एवरेज प्रॉफिट फाइंड करने के बाद goodwill कैसे फाइंड करना है। एवरेज प्रॉफिट को आप नंबर ऑफ ईयर परचेज से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मल्टीप्लाई में लिखेंगे नंबर ऑफ ईयर परचेज्ड, ये क्वेश्चन में गिवन होगा। तो ये हमारा सिंपल Average Profit Method है। अब हम इससे सीखेंगे goodwill कैसे फाइंड करना है, इसके लिए न्यूमेरिकल्स करेंगे। चलिए नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the profits of a firm for the last five years were as follow. हमें लास्ट फाइव ईयर्स के प्रॉफिट गिवन है, हमें यहाँ पर goodwill फाइंड करना है two years purchase of average profit of the last five years. तो सबसे पहले हम यहाँ पर एवरेज प्रॉफिट फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर आप लिख लेंगे, देखिए ईयर एंडेड, आपको जो प्रॉफिट गिवन है ईयर एंडेड थर्टी फर्स्ट मार्च, पहले प्रॉफिट गिवन है हमें टू थाउजेंड नाइनटीन के लिए, और यहाँ पर आप लिख लीजिए प्रॉफिट्स, और ये रुपीज़ में होंगे तो यहाँ लिख लेंगे रुपीज़। टू थाउजेंड नाइनटीन का प्रॉफिट गिवन है फिफ्टी थाउजेंड हमें। फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी के लिए प्रॉफिट गिवन है फिफ्टी फाइव थाउजेंड। फिर नेक्स्ट हमें टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए प्रॉफिट दिया है सिक्सटी फाइव थाउजेंड। फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए प्रॉफिट गिवन है सेवेंटी थाउजेंड। फिर लास्ट में टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए प्रॉफिट है नाइन्टी थाउजेंड। अब एवरेज प्रॉफिट के लिए पहले इनको टोटल करेंगे, यानी कि टोटल प्रॉफिट फाइंड करेंगे। तो इनका टोटल हमारे पास यहाँ पर आएगा थ्री लाख थर्टी थाउजेंड। तो ये आया है हमारे पास अब टोटल प्रॉफिट्स।
अब हम इसकी हेल्प से फाइंड करेंगे एवरेज प्रॉफिट। तो लिखेंगे यहाँ पर आप एवरेज प्रॉफिट। अब एवरेज प्रॉफिट कैसे फाइंड करते हैं, पहले लिखेंगे टोटल प्रॉफिट 3,30,000, डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ ईयर्स से। नंबर ऑफ ईयर्स यानी कि कितने ईयर्स के ये प्रॉफिट हैं, 1 2 3 4 5, तो 5 से कर देंगे डिवाइड। तो 3,30,000 को 5 से डिवाइड करने पर हमारे पास आएगा 66,000। अब हम फाइंड करेंगे goodwill, तो आप यहाँ पे लिखेंगे goodwill. फॉर्मूला है हमारे पास एवरेज प्रॉफिट मल्टीप्लाई में नंबर ऑफ ईयर परचेज्ड, तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई में लिख लेंगे number of year purchased. Average profit आया है 66,000, नंबर ऑफ ईयर परचेज क्वेश्चन में गिवन है 2, तो 2 से कर देंगे मल्टीप्लाई, तो 2 से मल्टीप्लाई करने पर आएगा 1,32,000 और यही हमारा आंसर है। चलिए अब हम सिंपल Average Profit Method से एक और क्वेश्चन करेंगे जिसमें हमें इन प्रॉफिट्स की एडजस्टमेंट्स भी दी होंगी। इसके लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट है हमारे पास question number 2, the goodwill of a firm is valued at 3 years purchase of average profits of last 4 years. The profit of the last 4 years were. तो हमें यहाँ पर 4 इयर्स के प्रॉफिट दिए गए हैं। यहाँ पर 2020-21 के लिए जो प्रॉफिट गिवन है उसका एक एडजस्टमेंट भी गिवन है साथ में, और 2021 और 22 के लिए जो प्रॉफिट दिया है उसका भी एक एडजस्टमेंट गिवन है। नेक्स्ट है calculate the amount of goodwill. यहाँ पर हमें goodwill फाइंड करना है 3 years purchase of average profit. पहले एवरेज प्रॉफिट फाइंड करेंगे फिर उसे 3 से मल्टीप्लाई, वो होगा goodwill. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 को स्टार्ट करने से पहले हम सीखेंगे ये जो एडजस्टमेंट्स हमें दी जाती हैं प्रॉफिट्स के साथ, इनका ट्रीटमेंट क्या है। देखिए जब भी हमें क्वेश्चन में अबनॉर्मल लॉस दिया होगा, अबनॉर्मल लॉस का मतलब होता है कि जो बिजनेस में नॉर्मल एक्टिविटी से नहीं हुए वो लॉस है अबनॉर्मल लॉस, जैसे लॉस बाय फायर। अब देखिए फायर यानी कि आग से कोई नुकसान होगा, ये नॉर्मल एक्टिविटी नहीं है, तो ये होगा अबनॉर्मल लॉस। जितने भी अबनॉर्मल लॉस दिए होंगे वो हम प्रॉफिट में वापस क्या कर देंगे, ऐड। और इसी तरह से जो क्वेश्चन में हमें अबनॉर्मल इनकम दी होगी, अबनॉर्मल इनकम या अबनॉर्मल गेन, वो बिजनेस की नॉर्मल एक्टिविटी से इनकम नहीं हुई, तो इसलिए आपने इसे प्रॉफिट में से क्या कर देना है, वापस लेस कर देना है। अबनॉर्मल लॉस को ऐड करेंगे और अबनॉर्मल गेन को लेस। और कुछ हमें नॉर्मल एक्सपेंसेस दिए होते हैं जिनको पहले कंसीडर नहीं किया गया था, तो उनको अब कंसीडर करना है। तो नॉर्मल एक्सपेंसेस को जितने भी ईयर्स के प्रॉफिट हमें दिए होते हैं उनमें से सभी में से क्या कर देना है, लेस। नॉर्मल एक्सपेंसेस की पहचान कैसे होगी, वो एक्सपेंसेस हमें कहेगा या तो वो एनुअली हैं या फिर पर एनम कहेगा, या फिर वो कहेगा ये ईयरली हैं। तो इसका मतलब वो सभी ईयर्स के प्रॉफिट में से आपको क्या करने हैं, लेस करने हैं। इन एडजस्टमेंट्स के बाद जो हमारे प्रॉफिट होंगे वो होंगे एक्चुअल प्रॉफिट, उन्हीं को ऐड करेंगे और उन्हीं की हेल्प से एवरेज प्रॉफिट फाइंड होगा और फिर goodwill. तो ये तो समझने के लिए था, इसे रेज कर देते हैं अब यहाँ से। तो सोल्यूशन में सबसे पहले आप लिख लेंगे यहाँ पर ईयर एंडेड थर्टी फर्स्ट मार्च और यहाँ पर एडजस्टमेंट्स और यहाँ पर एक्चुअल प्रॉफिट्स। यहाँ पर हमें 2019 के लिए प्रॉफिट गिवन है, 2020 के लिए, फिर हमें गिवन है 2021 के लिए प्रॉफिट और फिर 2022 के लिए। 2018-19 का मीनिंग है ये ईयर एंड होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 में, और ये 20 में, और ये 21 में, और ये 22 में। इन प्रॉफिट्स की जो एडजस्टमेंट्स हैं वो हम यहाँ पर करेंगे और जो रिजल्ट आएगा उसे एक्चुअल प्रॉफिट में यहाँ पर लिख लेंगे। तो 19 में हमें प्रॉफिट गिवन है वन लाख टेन थाउजेंड, तो यहाँ पर आप लिखेंगे वन लाख टेन थाउजेंड, इसका कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है तो यहाँ पर एक्चुअल प्रॉफिट हमारा वन लाख टेन थाउजेंड ही रहेगा। और नेक्स्ट हमें 2020 के लिए लॉस दिया गया है वन लाख का, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे इस लॉस को वन लाख को ब्रैकेट में, और इसका भी कोई एडजस्टमेंट गिवन नहीं है तो ये भी एज इट इज़ आएगा। यहाँ पर लॉस वन लाख लॉस है तो इसे आप ब्रैकेट में लिखेंगे, ब्रैकेट का मीनिंग है ये नेगेटिव है। नेक्स्ट हमें प्रॉफिट गिवन है 2021 के लिए वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो यहाँ पर आप लिखेंगे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। और नेक्स्ट 2022 के लिए प्रॉफिट है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। अब देखिए 21 के लिए एडजस्टमेंट क्या है, after debiting loss of stock by fire rupees forty thousand, यानी कि इस प्रॉफिट में से आपने एक लॉस को डेबिट किया हुआ है, यानी कि लेस किया हुआ है, जो बिजनेस का लॉस नहीं है। लॉस बाय फायर अब नॉर्मल लॉस है, और अब नॉर्मल लॉस को हम प्रॉफिट में क्या करेंगे, वापस ऐड। तो इसलिए अब आप इस लॉस को यानी कि loss of stock by fire को यहाँ पर इस प्रॉफिट में ऐड कर देंगे, तो यहाँ पर ऐड करेंगे फोर्टी थाउजेंड, तो ये हमारे पास आएगा अब टोटल वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। फिर नेक्स्ट देखिए 2022 में जो प्रॉफिट है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसके लिए एडजस्टमेंट है, इसमें बताया है including an abnormal gain of rupees fifty thousand. इसमें एक अबनॉर्मल प्रॉफिट इंक्लूड है। अबनॉर्मल प्रॉफिट को हम क्या करेंगे, रिलेटेड प्रॉफिट यानी कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड में से लेस कर देंगे, तो यहाँ पर आप लेस करेंगे फिफ्टी थाउजेंड, तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड में से फिफ्टी थाउजेंड लेस करने पर आएगा टू लाख। अब ये हमारे एक्चुअल प्रॉफिट्स हैं तो इन्हें आप यहाँ पर ऐड कर लेंगे, ये आ जाएंगे टोटल एक्चुअल प्रॉफिट, तो आप लिख लेंगे टोटल एक्चुअल प्रॉफिट्स।
अब देखिए ये तीनों क्या है, प्रॉफिट। इन तीनों को ऐड करने पर आएगा फाइव लाख। फाइव लाख में से ये लॉस वन लाख माइनस करेंगे तो रिजल्ट आएगा हमारे पास यहाँ पे फोर लाख। अब हम यहाँ पर फाइंड करेंगे एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट। तो आप यहाँ पे लिखेंगे एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट्स, और एवरेज प्रॉफिट के लिए हमने टोटल प्रॉफिट को नंबर ऑफ ईयर से डिवाइड करना है। टोटल प्रॉफिट है फोर लाख, डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ ईयर्स देखिए कितने हैं, वन टू थ्री फोर, तो फोर से कर देंगे डिवाइड। तो फोर लाख को फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आएगा वन लाख। अब हमें फाइंड करना है goodwill. तो goodwill के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, एवरेज प्रॉफिट मल्टीप्लाई में लिखते हैं नंबर ऑफ ईयर परचेज्ड। तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई में लिख लेंगे number of year purchased. Average profit आया है one lakh, number of year purchase question में गिवन है थ्री, तो थ्री से कर देंगे मल्टीप्लाई। तो वन लाख को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ये आएगा थ्री लाख, और यही हमारा आंसर है। चलिए नेक्स्ट अब हम सीखेंगे वेटेड Average Profit Method से goodwill कैसे फाइंड करते हैं। इसके लिए चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। नेक्स्ट है हमारे पास question number three. Question number three में हमें goodwill फाइंड करना है वेटेड Average Profit Method से। इस क्वेश्चन में हमें फाइव इयर्स के प्रॉफिट गिवन है और साथ में हमें इन प्रॉफिट्स के यहाँ पर ईयर वाइज वेट गिवन है। अब देखिए वेट का मीनिंग क्या है, जब ये प्रॉफिट इंक्रीजिंग ट्रेंड में होते हैं यानी कि कंटिन्यू बढ़ रहे होते हैं, तो फिर हम इस इंक्रीजिंग ऑर्डर को यहाँ पर वेट दे देते हैं यानी कि रैंक। जैसा कि यहाँ पर टू थाउजेंड नाइनटीन के प्रॉफिट के लिए वेट गिवन है वन, ट्वेंटी वाले प्रॉफिट के लिए टू, ट्वेंटी वन के प्रॉफिट के लिए थ्री और ट्वेंटी टू के प्रॉफिट के लिए फोर और ट्वेंटी थ्री के प्रॉफिट के लिए फाइव। अब हम सीखेंगे वेटेड एवरेज प्रॉफिट से goodwill कैसे फाइंड करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले फाइंड करेंगे वेटेड एवरेज प्रॉफिट। तो इसके लिए सबसे पहले आप यहाँ पर लिख लेंगे ईयर एंडेड थर्टी फर्स्ट मार्च और यहाँ पर प्रॉफिट्स और यहाँ पर इनके जो वेट गिवन है और यहाँ पर प्रोडक्ट्स। तो हमें टू थाउजेंड नाइनटीन के लिए प्रॉफिट गिवन है, फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी के लिए, फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के लिए, फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए और फिर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। नाइनटीन का प्रॉफिट गिवन है फोर्टी फाइव थाउजेंड हमें, ट्वेंटी के लिए प्रॉफिट गिवन है फिफ्टी फाइव थाउजेंड और ट्वेंटी वन के लिए प्रॉफिट सिक्सटी फाइव थाउजेंड और नेक्स्ट ट्वेंटी टू के लिए प्रॉफिट सेवेंटी थाउजेंड और ट्वेंटी थ्री के लिए प्रॉफिट है नाइन्टी थाउजेंड। और हमें वेट गिवन है इनके लिए वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पर आप वेट लिख लेंगे वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखिए वेटेड एवरेज प्रॉफिट कैसे फाइंड करना है। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक प्रोडक्ट फाइंड करना है। वो कैसे फाइंड करना है, इस प्रॉफिट वाले कॉलम को इस वेट वाले कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे। फिर जो प्रोडक्ट हमारे पास आएंगे उनका हम यहाँ पर टोटल करेंगे और उस टोटल को आप यहाँ पर लिखेंगे सम ऑफ प्रोडक्ट।
और इसे हमने यहाँ पर डिवाइड करना है वेट के टोटल से। तो आप यहाँ पर लिख लेंगे डिवाइड में टोटल ऑफ वेट। अब हम फाइंड करेंगे प्रोडक्ट। देखिए सबसे पहले प्रॉफिट है 45,000 और वेट है 1, तो 45,000 को 1 से मल्टीप्लाई करने पर आएगा 45,000। नेक्स्ट 55,000 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आएगा 1,10,000। नेक्स्ट 65,000 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 1,95,000। नेक्स्ट 70,000 को 4 से मल्टीप्लाई करने पर आएगा 2,80,000 और 90,000 को 5 से मल्टीप्लाई करने पर 4,50,000। अब यहाँ पर हम इन प्रोडक्ट्स का टोटल करेंगे तो यहाँ पर आएगा आपके पास इसका टोटल इन्हें ऐड करने पर 10,80,000 और जो वेट का टोटल है इनको ऐड करने पर हमारे पास आएगा 15। अब हम फाइंड करेंगे वेटेड एवरेज प्रॉफिट। तो देखिए सम ऑफ प्रोडक्ट हमारे पास आया है 10,80,000 और इसे डिवाइड करना है आपको टोटल ऑफ वेट यानी कि 15 से। तो 10,80,000 को 15 से डिवाइड करने पर हमारे पास आएगा 72,000। अब इस वेटेड एवरेज प्रॉफिट से हम फाइंड करेंगे goodwill. तो goodwill के लिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, एवरेज प्रॉफिट, तो वेटेड एवरेज प्रॉफिट है 72,000 मल्टीप्लाई में नंबर ऑफ ईयर परचेज, ये हमें क्वेश्चन में गिवन होता है, ये है 2 इयर्स परचेज, तो 2 से कर देंगे मल्टीप्लाई। तो 72,000 को 2 से मल्टीप्लाई करने पर आएगा 1,44,000 और यही हमारा आंसर है। नेक्स्ट अब हम एक और क्वेश्चन करेंगे वेटेड Average Profit Method से, वहां पर हमें प्रॉफिट्स के साथ एडजस्टमेंट्स भी दी होंगी। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पर हमें एक फर्म के लिए goodwill कैलकुलेट करना है 2 years purchase of the weighted average profit of the past 3 years. तो इसके लिए हमें यहाँ पर ईयर वाइज प्रॉफिट्स के लिए वेट भी गिवन है 1 2 3 और ये प्रॉफिट्स गिवन हैं, साथ में इनकी एडजस्टमेंट्स भी दी गई हैं। एडजस्टमेंट्स को कैसे ट्रीट करना है ये हम क्वेश्चन नंबर 2 में सीख चुके हैं। तो अब आप सबसे पहले यहाँ पर लिख लेंगे ईयर एंडेड 31 मार्च, फिर लिखेंगे एक्चुअल प्रॉफिट यानी कि एडजस्टमेंट के बाद जो प्रॉफिट होंगे, फिर यहाँ पर लिखेंगे वेट और यहाँ पर लिखेंगे प्रोडक्ट्स। तो हमें प्रॉफिट गिवन है 2021 के लिए, फिर 2022 के लिए और फिर 2023 के लिए। 21 के लिए प्रॉफिट गिवन है 1,10,000 और नेक्स्ट 22 के लिए प्रॉफिट गिवन है 1,15,000 और नेक्स्ट 2023 के लिए प्रॉफिट 1,35,000 गिवन है।
तो 2021 के प्रॉफिट के लिए एडजस्टमेंट दिया है। देखिए इसमें एक अबनॉर्मल गेन इंक्लूड है और अबनॉर्मल गेन को हम क्या करेंगे, माइनस। तो अबनॉर्मल गेन 10,000 है तो आप लेस कर देंगे यहाँ पर 10,000। नेक्स्ट हमें 2022 के प्रॉफिट के लिए एडजस्टमेंट बताई है कि ये जो प्रॉफिट है 1,15,000, ये after charging an abnormal loss है 15,000। तो अबनॉर्मल लॉस को क्या करेंगे, वापिस ऐड कर देंगे इस प्रॉफिट में, और अबनॉर्मल लॉस है 15,000 तो आप ऐड करेंगे 15,000। नेक्स्ट 2023 के लिए प्रॉफिट हमें दिया है 1,35,000, इसका एडजस्टमेंट है including profit of 5,000 on sale of plant. आपने प्लांट को सेल करके प्रॉफिट अर्न किया है 5,000 और वो आपने फर्म के जो नॉर्मल प्रॉफिट है उनमें इंक्लूड कर लिया, लेकिन ये तो कैपिटल प्रॉफिट है इसलिए इसे goodwill पर्पज के लिए यूज नहीं किया जाएगा। तो इसे भी आप क्या कर देंगे अब 2023 के प्रॉफिट में से लेस, तो यहाँ पर आप लेस कर देंगे 5000। तो एक्चुअल प्रॉफिट अब हमारे पास आएगा 2021 के लिए 1,10,000 माइनस 10,000 यानी कि 1 लाख, और 2022 के लिए एक्चुअल प्रॉफिट आएगा 1,15,000 प्लस 15,000 यानी कि 1,30,000, और 2023 के लिए एक्चुअल प्रॉफिट है 1,35,000 माइनस 5,000 यानी कि 1,30,000। अब हमें इन प्रॉफिट्स के लिए वेट गिवन है 1 2 3, तो यहाँ पर आप वेट वाले कॉलम में लिख लेंगे 1 2 और 3। अब लास्ट क्वेश्चन की तरह यहाँ पर प्रोडक्ट फाइंड करेंगे, तो पहले 1 लाख को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा 1 लाख, फिर 1,30,000 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 2,60,000, फिर 1,30,000 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 3,90,000। अब यहाँ पर इन प्रोडक्ट का टोटल करेंगे तो वो आएगा 7,50,000, और इन वेट को ऐड करने पर हमारे पास यहाँ पर आएगा 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 3 6। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फाइंड करेंगे वेटेड एवरेज प्रॉफिट, तो आप लिखेंगे वेटेड एवरेज प्रॉफिट्स। इसके लिए जो सम ऑफ प्रोडक्ट है 7,50,000, इसे आपको डिवाइड करना है वेट के टोटल यानी कि 6 से। तो 7,50,000 को 6 से डिवाइड करने पर आएगा 1,25,000। अब हम फाइंड करेंगे यहाँ पर goodwill. अब goodwill कैसे फाइंड करेंगे, पहले लिखेंगे average profit 1,25,000 multiply में नंबर ऑफ ईयर परचेज, वो क्वेश्चन में गिवन है 2, तो 2 से कर देंगे यहाँ पर मल्टीप्लाई, तो 1,25,000 को 2 से मल्टीप्लाई करने पर आएगा 2,50,000 और यही हमारा आंसर है। तो हमने Average Profit Method से goodwill कैसे फाइंड करना है ये सीख लिया है। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.